हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Ankit Verma है। इससे पहले आप मुझे और बहुत सारी वीडियोस में देख चुके हैं जो हमने बिजली विभाग के करप्शन और ज़्यादा राशि के बिलों के ऊपर बनाए हैं। आज ये वीडियो स्पेशली मैं बिजली कंपनियों के MD के ऊपर बना रहा हूँ। किसी भी विद्युत उपभोक्ता को अगर कोई परेशानी आती है, बिल में कोई गड़बड़ी होती है, अगर वो जोन पे बार बार चक्कर काटने के बाद में भी उसकी समस्या का समाधान नहीं होता है, उस जोन पर एई जेई या कोई भी अधिकारी उनकी अगर मदद नहीं करता है, तो बहुत सी बार हम बिजली कंपनी के MD से मिलने जाते हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर से, जो कि पूरी बिजली कंपनी को मैनेज करता है। और हमारी ये कोशिश होती है कि हम MD से मिलकर के उनको जो समस्या हमारे जोन से आ रही है, जिसका कोई निराकरण नहीं हो रहा है, उस समस्या को बताने के लिए जब उनसे मिलने जाते हैं तो उनके ऑफिस के कर्मचारी या तो हमको उनसे मिलने नहीं देते हैं, या तो ये खुद MD जो होते हैं ये हमसे मिलना नहीं चाहते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे youtube channel को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए।
जब हमारे घर पे साठ हज़ार रुपये का बिजली का बिल आया था और जोन पर एक दो महीने चक्कर काटने के बाद जब हमारा काम नहीं हुआ था, तब हम भी इंदौर के जो पश्चिम क्षेत्र का हेड ऑफिस है, जो कि इंदौर में ही पोलो ग्राउंड में है, वहाँ पर हम MD से मिलने के लिए पूरे एक हफ्ते तक हमने वहाँ पर राउंड लगाया था। और उस समय बिजली कंपनी के MD थे मिस्टर आकाश त्रिपाठी, जो उससे पहले इंदौर के कलेक्टर थे। और इसके बाद में फिर बिजली कंपनी के MD के बाद में ये इंदौर के संभाग आयुक्त तो और भी बड़े, बहुत बड़े पदों पर ये रहे और अभी भी ये प्रशासनिक सेवाएं मध्य प्रदेश को दे रहे हैं। और उस समय जब मैं इनसे मिलने के लिए पूरे एक हफ्ते मेरे भाई के साथ वहां पर जाता था, हम पूरे दिन वहां पर बैठते थे, रजिस्टर में एंट्री करते थे, लेकिन कभी भी हम उनसे मिल नहीं पाते थे। हमने रजिस्टर में जितनी भी एंट्रियां करी, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर मैं आपको दिखा रहा हूं, ये उसी रजिस्टर की फोटो है जिसमें हम एंट्रियां करते थे। इसके अलावा बहुत सी बार हम वहां पर इनसे मिलने के लिए इंतजार करते थे और बहुत से हमने चक्कर ऐसे भी लगाए हैं जिसमें हमने रजिस्टर में एंट्री नहीं करी है। इस तरह से हम उनसे मिलने के लिए काफ़ी समय तक गए, लेकिन कभी भी मिल नहीं पाए। तो उस समय के MD मिस्टर आकाश त्रिपाठी से मिलने के लिए हमने हफ्ते दस दिन तक वहां पर चक्कर लगाए, लेकिन कभी भी हम उनसे मिल नहीं पाए। उनके एम्प्लॉयज़ कभी कहते थे कि वो किसी मीटिंग में है, कभी ये कहते थे कि वो आज आए नहीं हैं, कभी ये कहते थे कि वो बहुत ज़्यादा बिजी हैं इसलिए नहीं मिल सकते हैं। अब देखिए, उनकी हमसे मिलने की मर्जी नहीं थी, या उनके कर्मचारियों ने या उनके ऑफिस के जितने भी लोग थे उन्होंने हमको उनसे मिलने नहीं दिया हो, लेकिन मैं उन लोगों में से नहीं कि अगर मैं किसी से मिलना चाहूँ और वो मुझे मिलने नहीं दे। मैंने अपने सोर्सेज से उनका पर्सनल नंबर निकाला और पूरे मामले की शिकायत उनको की। उन्होंने मुझे रिप्लाई भी किया कि हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। हालांकि उनके आश्वासन से भी कोई काम नहीं हुआ था, क्योंकि उन्होंने मुझे सुपरिटेंडेंट इंजीनियर के पास पहुंचा दिया था और उस समय के सुपरिटेंडेंट इंजीनियर सुब्रतो राय थे, उन्होंने भी मुझे वापस से जोन पर पहुंचा दिया था और उन्होंने भी मुझे आश्वासन दिया था कि आपका काम हो जाएगा, लेकिन मेरी कोई मदद नहीं हुई थी। फाइनली मैं तो कंज्यूमर फोरम से केस जीत गया था।
और कंज्यूमर फोरम ने उस बिल को खारिज कर दिया था। लेकिन ये video मैं स्पेशली आज बना रहा हूँ कि जितने भी बिजली कंपनी के जो MD होते हैं वो इस तरह से ही लोगों को परेशान करते हैं। या तो वो खुद नहीं मिलना चाहते पब्लिक से, या तो उनके जो कर्मचारी होते हैं वो उनसे मिलने नहीं देते हैं। जबकि इस देश के जितनी भी बिजली कंपनियां हैं उनके MD हैं, मैं उनको एक बात ये कहना चाहूँगा कि आपको जो जॉब मिला है, ये जिस काम के लिए मिला है, आप उसको पूरी ईमानदारी से करें, क्योंकि किसी भी बिजली कंपनी का जो MD होता है वो आईएएस आईपीएस लेवल के होते हैं। इतने हायर एजुकेशन के होने के बाद में भी आप जिस पद को संभालते हैं उसको पूरी निष्ठा से काम नहीं करते हैं। अब जैसे उस समय के MD मिस्टर आकाश त्रिपाठी थे, उनसे मिलने के लिए हफ्ते दस दिन तक मैंने इंतजार किया। हर बार पूरा दिन का अपना बिजनेस का लॉस करके मैं वहां पर बैठा, लेकिन कभी भी मैं उनसे मिल नहीं पाया। लेकिन देखिए, मैं इस देश का एक आम नागरिक ज़रूर हूँ, लेकिन मेरे साथ कोई भी ऐसा नहीं कर सकता कि मैं हफ्ते दस दिन एक उस बिजली कंपनी के MD से मिलने के लिए अपना टाइम वेस्ट करूं और मिल ना पाऊं और अपना काम भी ना कर पाऊं। मैं उन लोगों में से नहीं हूं। मैं रास्ता बदल करके आया, मैंने सोशल मीडिया का यूज़ किया, मैंने यूट्यूब चैनल का यूज़ किया, मैंने Website बनाई और सोशल मीडिया का मैंने बहुत ही अच्छे से यूज़ करके उनके बिना ही इस काम को करके दिखाया। और इसके अलावा और भी बहुत सारे हज़ारों लोगों की मैंने मदद की यूट्यूब चैनल से और अपनी Website से। तो ऐसा नहीं है कि एक बिजली कंपनी का MD अगर आपको मिलने का समय नहीं देता तो आप उनके खिलाफ कुछ नहीं कर सकते, आप उससे बड़ी कार्रवाई कर सकते हैं। और इस video में मैं कहना चाहूँगा कि अच्छा हुआ कि उस दिन मैं बिजली कंपनी के MD जो उस समय आकाश त्रिपाठी थे, मैं उनसे नहीं मिल पाया, बहुत अच्छा हुआ। सात से दस दिन का इंतजार करवाया और उसके बाद भी मुझे मुझसे नहीं मिले। लेकिन इस चीज़ को मैं अच्छा ही मानता हूँ कि आपसे नहीं मिल पाया और उस गुस्से की वजह से मैं सोशल मीडिया और Website पर आया, जिस वजह से मेरे अलावा और भी हज़ारों लोगों को फ़ायदा हुआ। और इस video को जितने भी लोग देख रहे हैं उनको भी मैं यही कहना चाहूँगा कि चाहे एक जोन का एई जेई हो या उस पूरी बिजली कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर हो या उस राज्य का ऊर्जा मंत्री हो या इस देश का प्रधानमंत्री हो, ये सभी इंसान ही होते हैं हम जैसे। चाहे कोई हमको कितना भी परेशान कर ले, लेकिन एक बार अगर आप कुछ करने का ठान लें कि चाहे एक आम नागरिक हो इस देश का या फिर कोई भी मंत्री हो, आप किसी की भी बैंड बजा सकते हैं अगर आप ठान लें। और इस video के आखिरी में मैं आपको एक यही बात कहूँगा कि ज़्यादातर बिजली विभाग के अधिकारी आपको परेशान करते हैं, बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं, बहुत ज़्यादा मेंटल हेरासमेंट करते हैं, लेकिन इनसे डरने की ज़रूरत नहीं है। एक समय ऐसा आता है जब ये भी हमसे डरना शुरू कर देते हैं। जैसे जैसे आप इनके खिलाफ स्टेप उठाते हैं, इनकी गलतियां पकड़ते हैं, वैसे वैसे इनका डर बनना शुरू हो जाता है। ये चीज़ मैंने किया है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। एक सोचिए, एक साठ हज़ार के बिल से स्टार्ट हुई जर्नी मेरी आज इतने हज़ारों लोगों तक जा चुकी है। तो ये ज़रूरी नहीं कि आप किसी MD से नहीं मिल सके तो आप कुछ नहीं कर सकते, आप बहुत कुछ कर सकते हैं। एक आम इंसान जो देश का प्रधानमंत्री चुन सकता है, तो ये MD क्या चीज़ है, आप इनको भी परेशान कर सकते हैं। विद्युत उपभोक्ता की जागृति और संरक्षण के लिए हम इस तरह के वीडियोस बनाते हैं, इसलिए इस video को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि अभी और बहुत लोग हैं जिन्हें हमें बिजली विभाग की लूट से बचाना है। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।